हमारी जो वेन्स हैं उस पर थोड़ा लोड ज़्यादा पड़ता है, और अगर वहाँ पर माइल्ड varicocele है तो उस पर और ज़्यादा लोड पड़ता है, और जब और ज़्यादा लोड पड़ता है तो वहाँ पर क्या आती है, इन्फ्लेमेशन। अब इन्फ्लेमेशन हमें दर्द देती है, पेन देगी, मिल देगी। अब जब वो पेन देगी, वो किस रीज़न से हुआ? वो रीज़न हुआ हमारे इन्फ्लेमेशन वाली जगह से, हमारे जहाँ पर सूजन आई है उसकी वजह से दर्द हुआ। नमस्कार, मेरा नाम himanshu dhawan और आज इस वीडियो में बेसिकली varicocele के पेशेंट्स के लिए डाइट बताने जा रहा हूँ। डाइट ऐसा नहीं बताऊंगा कि पूरी इलेबोरेट, बट उसके लिए साथ साथ मैं आपको diet plain दे दूंगा, ठीक है, इस स्क्रीन पे दिखा दूंगा, आप चाहे उसको पॉज कर लेना और देख लेना। बट उससे पहले कुछ फैक्ट्स फैक्ट्स ये जो पेशेंट ग्रेड सेकंड पे थे और, और आज की डेट में वो बिल्कुल फ्री हो चुके हैं varicocele से। बिफोर आफ्टर आपकी स्क्रीन पे चल रहा है, आप देख सकते हैं, इस वीडियो पे देख लो आप, चाहे थोड़ा सा काउंटर करना है काउंटर भी कर लो। दोनों की रिपोर्ट साथ साथ लगी हुई है और साथ साथ लगने पे आप देख सकते हो कि बिफोर और आफ्टर में कितने चेंजेस हैं। अब varicocele में कहते हैं कि सिर्फ और सिर्फ आराम नहीं मिल सकता, क्योंकि बहुत सारे डॉक्टर्स आपको सीधा कहते हैं कि आप सीधा सर्जरी करवाओ, बट ये आपके सामने फैक्ट्स हैं, फैक्ट्स को आप खुद देखो, खुद जानो, खुद पहचानो, इसलिए आपके सामने रखा है। तो इस रिपोर्ट में आप खुद देख रहे हो बिफोर और आफ्टर रिपोर्ट्स में सेकंड ग्रेड का varicocele मेंशन किया हुआ है और दूसरे में नो सिग्निफिकेंस, कि कुछ है ही नहीं वहाँ पे। It means कि पेशेंट क्योर हो चुका है। अब रही बात यहाँ पर varicocele है, गर्मियाँ हैं और गर्मियों में क्या ऐसा करें कि जिसकी वजह से वो रिलीफ दे, दिक्कत ना दे। देखो सिंपल सी बात समझना, गर्मियाँ आते ही हमारा स्क्रोटम, मेल बॉडी का स्क्रोटम जो है वो लटकता है, हैंगिंग मोड पे जाता है, हैंग करता है, क्योंकि वो ठंडा मांग रहे होते हैं हमारे टेस्टिकल्स टेम्परेचर वाइज। अब वो ठंडा क्यों मांग रहे होते हैं? क्योंकि उसका टेम्परेचर 2.5 डिग्री कम होता है टेस्टिकल्स का हमारे शरीर से। टेस्टिकल का टेम्परेचर रहता है 35.5 डिग्री सेल्सियस, बट हमारे शरीर का रहता है 37.5 डिग्री सेल्सियस। अब इस दो ढाई डिग्री का जो डिफरेंस होता है ना, इसी की वजह से हमको हैंगिंग ज़्यादा मिलती है। अब जब हैंगिंग ज़्यादा मिलती है तो क्या होता है कि हमारी जो वेन्स हैं उस पर थोड़ा लोड ज़्यादा पड़ता है, और अगर वहाँ पर माइल्ड varicocele है तो उस पर और ज़्यादा लोड पड़ता है, और जब और ज़्यादा लोड पड़ता है तो वहाँ पर क्या आती है, इन्फ्लेमेशन। अब इन्फ्लेमेशन हमें दर्द देती है, पेन देगी, मिल देगी। अब जब वो पेन देगी, वो किस रीज़न से हुआ? वो रीज़न हुआ हमारे इन्फ्लेमेशन वाली जगह से, हमारे जहाँ पर सूजन आई है उसकी वजह से दर्द हुआ। अब सूजन को कैसे ठीक करना है? सूजन के लिए सबसे बेस्ट डाइट जो है वो है anti-inflammatory diet. अब उसके मैं आपके सामने पूरा चार्ट लिख दिया, पॉज कर लेना, पॉज करके इस सारी की सारी आइटम्स को नोट कर लो या स्क्रीनशॉट ले लेना इसका, क्योंकि ये anti-inflammatory मतलब अगर आप कभी भी कुछ भी खा रहे हो, फ्रूट्स वगैरह में खा रहे हो तो इनमें से कुछ एक देख लेना, अगर आप बाहर कुछ खाने जा रहे हो तो कुछ इसमें से देख लेना, क्योंकि देखो इन्फ्लेमेशन है तो उसको कम करने के लिए कुछ फूड है जिसको हम लेकर आराम से अपने आप को सेटल कर सकते हैं, इन्फ्लेमेशन वहाँ से कम होती है। अब सेकंड पॉइंट आता है varicocele में, जहाँ पर ब्लड की धारा को ठीक करना होता है। ब्लड की धारा को मतलब कि मान लीजिए कि आ, आपकी वेन्स के अंदर रिफ्लक्सेस बन रहे हैं, रिफ्लक्सेस बनने की वजह से वो वॉल और ज़्यादा डैमेज कर रहे हैं, और जब वो वॉल को और ज़्यादा डैमेज करते हैं तो हमको फिर से वही पेन मिलता है और वही हमें दर्द मिलता है। तो इसी वजह से जो रिफ्लक्सेस बन रहे हैं, जो वॉल को डैमेज कर रहे हैं, उसको कवर करने के लिए हम क्या लेते हैं, यहाँ पर फूड आइटम ले लेते हैं जो हमारे खून को पतला रखे, मेंटेन रखे, दिक्कत ना दे। तो यहाँ पर अगर खून की जो फ्लो है या ब्लड का जो फ्लो है वहाँ पर बेटर तरीके से चलना चालू हो जाएगा, रिफ्लक्सेस नहीं कॉज करेगा, जहाँ पर रिटर्न ब्लड फ्लो वापस की तरफ नहीं आएगा, तो क्या होगा, हमें रिलीफ मिलेगा। और वो करने के लिए जैसे कि हल्दी हो गई, ठीक है, और जैसे आपके नॉर्मल सी मिर्ची हो गई जो ग्रीन चिली होती है थोड़ी सी, वो हमारे खून को पतला रखती है, ठीक है, और एंटीऑक्सीडेंट वाली चीज़ें, जो ज़्यादा से ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट वाली चीज़ें हम इस टाइम में ले सकते हैं, जैसे कि हमारा लहसुन हो गया, प्याज हो गया, ये सारी चीज़ें हम इस टाइम पे ले सकते हैं। तो ये वाली चीज़ें जो हैं वो आप नॉर्मली ले सकते हैं। तो उसका भी मैंने चार्ट बना दिया है यहाँ पर, आप उसको देख सकते हैं और अपनी ब्लड के फ्लो को बेटर तरीके से फ्लोट करवा सकते हैं। तो ये देख लो। और इसके बाद आती है हमारे पास varicocele के साथ साथ हमारे स्पर्म काउंट की दिक्कत, या जैसे मैं बोलूँ कि थोड़ा बहुत हमें ये लगता है कि टेस्टिस की फंक्शनिंग थोड़ी कम हो रही है क्योंकि उसको प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहे। तो जब न्यूट्रिशन नहीं मिल पा रहे तो हम यहाँ पर कौन सा ऐसा फूड इंटेक करें कि हमारे सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट कभी गड़बड़ाए ना। तो यहाँ पर वही आपके सामने चार्ट मैं रख रहा हूँ, इन चार्ट्स को आप स्क्रीनशॉट ले लेना, आप फॉलो कर लेना, या फिर स्क्रीनशॉट लेकर अपने पास रख लो। कभी बाहर जा रहे हो या घर पे कुछ बना रहे हो तो आप इनमें से कोई भी चीज़ लेकर बना सकते हो। तो इसमें बहुत सारी आइटम है, आप देख सकते हो। बेसिकली हम चाह क्या रहे हैं, हम चाह रहे हैं कि आज की डेट में हमारी इन्फ्लेमेशन भी कम हो जाए, हमारा ब्लड का फ्लो भी बेटर हो जाए, और हमारे उसके साथ आने वाले कॉन्सिक्वेंसेस जैसे कि सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट हमारी कभी हैम्पर ना हो। तो सीमन एनालिसिस की रिपोर्ट हैम्पर ना हो तो इसलिए हमें क्या चाहिए कि न्यूट्रिशन ज़्यादा बेटर देंगे हम। हम टेस्टिकल्स को न्यूट्रिशन जैसे कि जिंक चाहिए तो जिंक वाले सब आ, हमने फूड को इनटेक कर लिया, हमें सेलेनियम चाहिए सेलेनियम वाले फूड को इनटेक कर लिया, हमको थोड़ी एनर्जेटिक वाले चाहिए जैसे मिनरल्स बहुत अच्छे चाहिए तो हमने वैसे शिलाजीत जैसे ही हमने यूज़ कर लिया। ये सारी चीज़ों को हम यूज़ करके अपनी varicocele से आने वाली सारी ट्रबल्स को कवर कर लेते हैं। और इसी के साथ साथ डाइट तो एक अपनी अलग जगह है, बट उसके साथ आप supporter ज़रूर पहनें। Supporter मस्ट है, मैं आज भी बोलूँगा, कल भी बोलूँगा और पिछली वीडियो में भी बोलूँगा कि supporter मस्ट है, क्योंकि जब वो हैंग करेगा टेस्टिकल्स तो आपको दर्द देगा, पेन देगा, बहुत अलग-अलग कॉम्प्लिकेशंस देगा। उससे बेटर है कि उसको लटकने मत दो, उसको हैंग होने ही मत दो। तो supporter उसमें प्रोटेक्टिव बन जाता है, उसको एक तरीके से नीचे से होल्ड दे देता है और आपकी ट्रबल्स को कम कर देता है। इसी के साथ अगर आपको ये वीडियो समझ आई हो, पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब का बटन भी दबा दीजिएगा। इसी के साथ मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के नमस्कार।